हेलो एवरीवन, कैसे आप लोग, कैसे चल रही सबकी पढ़ाई? एकदम बढ़िया, एकदम मजेदार। तो my name is Sanjeev Pandey और स्वागत है आपका अपने प्यारे से खूबसूरत से चैनल में JR College में, जो कि पार्ट है JR Tutorials का। ओके, सो जैसा कि आपको पता है लास्ट लेक्चर में we have completed your mathematical method. हम लोग ने मैथमेटिकल मेथड के सारे लेक्चर्स वीडियो खत्म कर दिए भाई, उसका एक्सरसाइज भी हमने सॉल्व कर लिया है। अगर अभी तक तुम लोग ने वो नहीं देखा है तो जाओ फटाफट, एक्सरसाइज ऑलरेडी अपलोडेड है, वहां पे हम लोग ने सारे न्यूमेरिकल्स कवर कर लिए हैं। आज जो है वो हम नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, that is nothing but chapter number 3, that is motion in a plane. Okay, तो आज हम लोग मोशन uh, की बात करेंगे, हम लोग मोशन का चैप्टर स्टार्ट करेंगे। बेसिकली तुम्हारा काइनेमेटिक्स स्टार्ट करेंगे अगर फिजिक्स के टर्म में बोला जाए तो। Okay, kinematics is nothing but a branch of physics which deal with the motion. Okay, motion के बारे में जो डील करती है। ओके, तो उसकी कहानी हम लोग स्टार्ट करेंगे विदाउट फोर्स। ओके, ये भी जरूरी कि भाई विदाउट फोर्स, वहां पे फोर्स का कोई रोल नहीं होता, फोर्स हम बाद में पढ़ते हैं। ओके, उसके नेक्स्ट वाले चैप्टर में पढ़ेंगे, यहां पे सिर्फ मोशन की बात होगी। तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे Rectilinear Motion, डिस्टेंस क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, स्पीड क्या होता है, वेलोसिटी क्या होता है, एक्सेलरेशन क्या होता है। आज सारी बेसिक चीजें आज हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। ओके, कुछ भी ज्यादा डिटेल, ये ऐसा नहीं कि तुमने नहीं पढ़ा है, ये ऑलरेडी तुमने कहीं ना कहीं एट्थ नाइन्थ टेंथ में या फिर कहीं आसपास सुनते आ रहे हो। ओके, तो ये तुम्हारे लिए सारा नोन टॉपिक है, कोई भी अननोन टॉपिक आज हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे। ओके, क्लियर कहानी? सो भाई मोशन इन अ प्लेन है, बट ऑब्वियसली है कि हम डायरेक्टली प्लेन की बात नहीं करेंगे, उसमें कहीं ना कहीं Rectilinear Motion, मतलब सबसे पहले हम लीनियर मोशन की बात करेंगे, मतलब मोशन इन वन डायमेंशन की बात करेंगे, और जैसे ही हमारा वन डायमेंशन खत्म हो जाएगा फिर we will move on the motion in a plane. Okay, so सबसे पहले हम लोग लीनियर मोशन की बात करेंगे। तो let us start with a rectilinear motion which is also called as linear motion और ट्रांसलेशन मोशन। तो what do you by linear motion? भाई ये बॉडी है, ये बॉडी एक डायमेंशन में मूव कर रही है। ओके, मतलब एक डायमेंशन में ये मूव कर रही है। जैसे ये बॉडी है, ये बॉडी स्ट्रेट लाइन में मूव कर रही है। ओके, एक डायमेंशन में मूव कर रही है। तो जब एक डायमेंशन में बॉडी मूव करती है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं Rectilinear Motion या फिर लीनियर मोशन या फिर तुम्हारा ट्रांसलेशन मोशन। ओके, मतलब when body moves in one dimension, okay, वो जब एक डायमेंशन में मोशन करे, जैसे तुम्हारा बाइक हो गया, साइकिल हो गया, ओके, ये सारे के सारे एक ही एट ए टाइम एक डायमेंशन में ही चल सकते हैं। ओके, एट ए टाइम ये दो डायमेंशन में चल नहीं सकते। ओके, तो ऐसा जो मोशन होता है that motion is called as, उसको हम लोग Rectilinear Motion बोलते हैं। ओके, या फिर लीनियर मोशन बोल लो सिंपली, या फिर उसको ट्रांसलेशन मोशन बोल लो। ओके, अब भाई ये मोशन को अगर तुमको समझना है ना तो उसके कुछ वेरिएबल्स हैं, कुछ टर्म्स हैं जो तुमको समझना बहुत जरूरी है। ओके, जैसे मान लो कि अगर तुमको किसी के बारे में पढ़ना है तो उसके जो बेसिक टर्म्स हैं जो उसके अंदर इस्तेमाल होने वाले हैं वो टर्म्स समझना जरूरी है, वो वेरिएबल समझना जरूरी है। तो मोशंस के जो वेरिएबल होते हैं displacement, velocity, acceleration, okay, ये these are the variables of motions. Okay, तो भाई इन वेरिएबल्स को तुमको समझना पड़ेगा। जब तुम वेरिएबल समझ जाओगे तो मोशन अपने आप तुमको समझ में आना चालू हो जाएगा। Okay, so let us start with, uh, understanding the variables. तो सबसे पहला वेरिएबल्स है डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट। ओके, जिसमें सबसे ज्यादा कंफ्यूजन होता है कि भाई डिस्टेंस क्या है, डिस्प्लेसमेंट क्या है। ओके, तो उसको एक एग्जांपल से समझने की कोशिश करते हैं। Let's say कि मैं यहाँ पे ए पॉइंट है और बी पॉइंट है। सो let's say मैंने यहाँ पे पांच पा, दो पाथ बनाए हुए हैं, तीन पाथ बनाए हुए बेसिकली। ओके, चलो, तो मेरे पास तीन पाथ है ए से बी जाने के लिए, path number one, path number two, path number three. चलो, सो तुम्हारा सबसे पहले क्वेश्चन है, तुमको आंसर बताना है, उसके बाद हम लोग आगे पढ़ेंगे। ओके, कमेंट सेक्शन में तुम्हारे सबका आंसर अवेलेबल होना चाहिए कि भाई which of the path is a distance and which of the path is displacement. अगर जो भी तुम्हारे पास, जो भी तुमने पुराना पढ़ा हुआ है, जो भी तुमने एट नाइन टेंथ में पढ़ा हुआ है, उसके बेसिस पे भाई कौन सा इसमें से डिस्टेंस है और कौन सा इसमें से डिस्प्लेसमेंट है, वो तुमको आंसर देना है। ओके, चलो दे दिया सब लोग ने। वीडियो पॉज करो, कमेंट सेक्शन में जाओ, सब लोग अपना आंसर लिखो। अब मैं सबको आंसर बताऊंगा, भाई सब अपना आंसर चेक कर लेंगे। तो भाई one comma two not two three is distance, सब लोग ने लिखा रहेगा, एंड टू is displacement. ऐसा ही है सबका आंसर। अगर देखने जाए तो यही मोस्टली सबका आंसर यही मिलेगा कि भाई वन और थ्री क्या है डिस्टेंस और टू क्या है, टू डिस्प्लेसमेंट। ओके, अब जाहिर सी बात है भाई ये जो तुम्हारा आंसर है ये कहीं ना कहीं इनकम्प्लीट है। ओके, गलत तो नहीं बोलूंगा क्योंकि सही है, बट कहीं ना कहीं इनकम्प्लीट है। The actual correct answer is भाई वन टू थ्री, ये तीनों के तीनों डिस्टेंस हैं, and two specially is a displacement. This is the perfect answer, this is the perfect answer. Okay, बहुत बार हमको क्या लगता है कि भाई ये जो टू है ना ये डिस्टेंस नहीं है, बट ऐसा नहीं होता। ओके, देखो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट को समझने की कोशिश करो। ओके, भाई डिस्टेंस क्या होता है? डिस्टेंस होता है the actual path, the actual path body has covered, body has covered, मतलब बॉडी ने जो भी एक्चुअल पाथ को कवर किया है, भाई जो भी बॉडी एक्चुअल पाथ को कवर कर रही है वो तुम्हारा डिस्टेंस होगा। तो अगर हम लोग देखने जाए कि मान लो कि बॉडी ऐसे चली तो ये तुम्हारा डिस्टेंस हुआ, भाई बॉडी ऐसे चली तो ये तुम्हारा डिस्टेंस हो गया, यस और नो। मतलब यहां से ये वाला जो पाथ वन है, path one is a distance because the actual path जो बॉडी कवर कर रही है, ओके। अब मान लो कि भाई बॉडी ऐसे चली तो भाई ये तुम्हारा बॉडी ऐसे चली मतलब पाथ टू फॉलो किया, तो path two is nothing but a distance, भाई ये भी क्या है, डिस्टेंस है, यस और नो, क्योंकि the actual path covered by the body is nothing but a distance, तो this is nothing but a distance, yes और नो। अब मान लो बॉडी ऐसे मूव हुई, उसने ये पाथ फॉलो किया, अब ये पाथ फॉलो किया तो भाई this is nothing but also distance, भाई जो पाथ थ्री है ये भी तुम्हारा, अ, डिस्टेंस ही है, मतलब तीनों के तीनों तुम्हारे डिस्टेंस है, path one, path two, path three, तीनों के तीनों डिस्टेंस है, ओके। बट अब ये तीनों में ये जो टू वाला पाथ है ना, ये सबसे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है, मतलब this is the shortest distance between two point, okay. दो पॉइंट के बीच में सबसे छोटा जो डिस्टेंस है वो तुम्हारा ये स्ट्रेट लाइन है, यस और नो। तो भाई ए और बी के बीच में जो सबसे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है वो ये स्ट्रेट लाइन है, सो इसीलिए ये स्ट्रेट लाइन को क्या बोलेंगे, डिस्प्लेसमेंट बोलेंगे। अब वो डिस्टेंस नहीं है क्या है, वो डिस्टेंस तो है, क्योंकि डिस्टेंस का डेफिनेशन क्या है, the actual path covered by the body. तो बॉडी ने यहां पे पाथ कवर नहीं किया, क्या किया, तो it is a distance, but ये ऐसा डिस्टेंस है जो सबसे छोटा है, और सबसे छोटे वाले डिस्टेंस को हम लोग क्या बोलते हैं, डिस्प्लेसमेंट बोलते हैं। क्लियर बात सुनना everyone, okay. Why it is called as distance, भाई ये डिस्टेंस भी है और डिस्प्लेसमेंट भी, याद रखना, ओके, हमेशा याद रखना, ओके। भाई अगर जो बॉडी डिस्प्लेसमेंट है वो बॉडी डिस्टेंस भी रहेगा, हाँ अगर जो बॉडी डिस्टेंस है वो डिस्प्लेसमेंट रहे ऐसा कंपलसरी नहीं है। जैसे वन और थ्री, वन और three is a distance but it is not a displacement. Two, two is a distance as well as displacement, two is a distance as well as displacement. Clear? तो what is displacement? भाई डिस्प्लेसमेंट को हम लोग कैसे डिफाइन करेंगे? डिस्प्लेसमेंट को हम लोग बोल सकते हैं the shortest, the shortest distance between two point, the shortest distance between two point और टू पोजीशन, तुम लोग जो लिखना चाहो लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, okay. The shortest distance between two positions is nothing but a displacement, उसको क्या बोलते हैं, डिस्प्लेसमेंट बोलते हैं, ओके। डिस्प्लेसमेंट जनरली हम लोग कैसे निकालते हैं? डिस्प्लेसमेंट निकालने का बेसिक फंडा क्या है भाई, ये एक वेक्टर क्वांटिटी है, याद रखना, that is x two minus x one.
X two minus X one, मतलब ये मान लो तुम्हारा x2 पोजीशन है, ये मान लो तुम्हारा x1 पोजीशन है, तो अगर तुमको डिस्प्लेसमेंट निकालना है तो x2 में से x1 को माइनस कर लो तो तुमको डिस्प्लेसमेंट मिल जाएगा। क्लियर? डिस्टेंस क्या है भाई? डिस्टेंस एक स्केलार क्वांटिटी हमको पता है, ये एक स्केलार क्वांटिटी है, तो यहाँ पे सिर्फ मैग्नीट्यूड का लेना देना है, यहाँ पे तुमको कहीं पे भी डायरेक्शन की बात नहीं होगी, बट जहाँ पे डिस्प्लेसमेंट आएगा तो वहाँ पे हम लोग की डायरेक्शन की बात हो जाएगी, याद रखना। ओके, वहाँ पे हम डायरेक्शन भी, अ, कंसीडर करेंगे because displacement is a vector quantity, तो वहाँ पे मैग्नीट्यूड की तो बात होगी but as well as direction की भी बात होगी। ओके, क्लियर, समझ में आ गया what is distance and what is displacement? चलो नेक्स्ट वेरिएबल समझने की कोशिश करते हैं। The next variable is your, uh, average speed. Okay, what is this average speed? Average speed का मतलब क्या होता है? तो लेट्स से कि भाई हम लोग एक, अ, एग्जांपल कंसीडर करते हैं, एग्जांपल के थ्रू इसको समझने की कोशिश करेंगे। लेट्स से यहाँ पे हमारा घर है और घर से हम, अ, गोवा जा रहे हैं घूमने। ओके, गोवा बहुत अच्छा जगह है, सबको बहुत पसंद आता है, तो हम गोवा जाएँगे घूमने के लिए। ओके, तो गोवा हम बाय कार से घूमना चालू करेंगे। ओके, तो हम यहाँ अपने घर से गोवा कार लेके जाएँगे। तो कार कैसे लेके जाएँगे देखो जरा। तो मान लो यहाँ से कुछ दूर तक हम, आ, कार में स्लो गए, तो लेट्स से हमारा जो स्पीड था वो था 20 किलोमीटर पर आवर। फिर हमारे पास अच्छा एक हाईवे आया, तो उस हाईवे में हम लोग ने गाड़ी को बहुत बेहतरीन तरीके से बढ़ाया और लेट्स से यहाँ से यहाँ तक हम गाड़ी का जो स्पीड था वो रखे 80 किलोमीटर पर आवर। फिर उसके बाद भाई थोड़ा सा पहाड़ी एरिया आ गया, थोड़ा हिली एरिया आ गया, तो हमने स्पीड थोड़ा सा चेंज कर लिया, तो हमारा स्पीड थोड़ा सा चेंज हो गया, मतलब थोड़ा सा कम हो गया, लेट्स से 40 किलोमीटर पर आवर। और फिर वापस एक हाईवे मिल गया, तो वो हाईवे पे हम लोग ने अच्छा खासा स्पीड भरा, लेट्स से एक्सप्रेस वे मिल गया, लेट्स से, तो एक्सप्रेस वे पे हमने उसको और तेज भगाया, लेट्स से 100 किलोमीटर पर आवर। और फिर हम गोवा सिटी में पहुँच गए, तो गोवा सिटी में ट्रैफिक ये सब है थोड़ा बहुत, तो हम लोग ने स्पीड अपना कम कर लिया लेट्स से, तो हम, आ, स्पीड अपना कर, कम करके हम लोग ने मान लो कि, आ, स्पीड कर दिया 30 kilometre per hour. Okay, this is the speed भाई, कहाँ से, मेरे घर से लेके गोवा तक पहुँचने में इतना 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 को लगा। ओके, अब देखो यहाँ पे समझने की कोशिश करो भाई, मान लो कि मैं गोवा से वापस आ गया, मेरे दोस्त ने पूछा कि भाई, आ, तू गोवा गया था, गाड़ी लेके गया था, कितने स्पीड से गया था जरा बता तो। मेरा दोस्त ऑब्वियसली क्वेश्चन, हमारे दोस्त लोग क्वेश्चन पूछते हैं, जनरल टॉक हो रहा है। अब जनरल टॉक में मेरे दोस्त ने पूछ लिया भाई यहाँ से गोवा तक गया कितने स्पीड में गया, चला बता। तो अपन क्या बोलेंगे, अपन बोलेंगे भाई हम लोग जब घर से निकले तो अपन 20 किलोमीटर पर आवर गए, फिर अपने को हाईवे लगा तो हाईवे लगा तो वहाँ पे 80 में भगाया, फिर उसके बाद थोड़ा पहाड़ी एरिया आ गया वहाँ पे 40 में भगाया, फिर वहाँ पे, आ, वापस एक्सप्रेस वे मिला तो वहाँ पे 100 पे भगाया, फिर गोवा के अंदर 30 में भगाया। अपन ऐसा पूरा लंबा डिस्क्रिप्शन देंगे क्या उसको? नहीं ना, ऑब्वियसली हम क्या बोलेंगे कि भाई एक लमसम स्पीड से गए, है ना? हम बोलेंगे कि भाई एक लमसम स्पीड से हमने ट्रैवल किया। हम उसको बता देंगे भाई 60 किलोमीटर पर आवर से हमने ट्रैवल किया, हम उसको बता देंगे 80 किलोमीटर पर आवर से हमने ट्रैवल किया, हम उसको पूरा डिस्क्रिप्शन थोड़ी देने वाले हैं। तो ये जो लमसम स्पीड है ना, this lump sum speed is nothing but average speed. Okay, this lump sum speed is nothing but average speed. And what is this average speed, how this average speed is calculated? तो एवरेज स्पीड कैलकुलेट होता है, सबका एवरेज ले लो, तुमको आंसर मिल जाएगा। यस और नो? बहुत बढ़िया, हाँ है ना? गलत। अगर तुम सबका आंसर लोगे तो तुम्हारा आंसर गलत आएगा, याद रखना। ओके, प्रॉब्लम क्या है कि यहां पे जो टाइम इंटरवल है ना सबके लिए, वो सबके लिए अलग-अलग है। भाई हो सकता है तुमने 20 किलोमीटर पर आवर 2 घंटे के लिए चलाया हो, हो सकता है तुम्हारा 80 किलोमीटर पर आवर तुमने 10 मिनट के लिए चलाया हो, हो सकता है तुम्हारा 40 किलोमीटर पर आवर तुमने 2 घंटे के लिए चलाया हो। तो सब जगह टाइम इंटरवल अलग-अलग है। तो तुम अगर डायरेक्टली इसका एवरेज लोगे ना, तुम अगर इसका एवरेज स्पीड लोगे 20 प्लस 80 प्लस 40 प्लस 100 प्लस 30 डिवाइड बाय 1 2 3 4 5, तुम्हारा जो आंसर आएगा वो गलत आएगा, तुम्हारा जो आंसर आएगा वो गलत आएगा, याद रखना। तो एवरेज स्पीड का फॉर्मूला क्या ही होता है? एवरेज स्पीड का फॉर्मूला होता है, एक ही फॉर्मूला है जो तुमको काम आएगा, that is average speed is equal to total distance covered by the body, total distance covered by the body to the total time taken by the body. यही एक फॉर्मूला है जो तुम बचपन से पढ़ते आ रहे हो और यही एक बेहतरीन फॉर्मूला है, याद रखना, यही एक बेहतरीन फॉर्मूला है भाई। एवरेज स्पीड क्या होता है? The total distance divide by the total time taken. कि भाई यहां से लेके गोवा तक का डिस्टेंस क्या है, मान लो कि यहां से लेके गोवा तक का डिस्टेंस है 600 किलोमीटर, और तुम गोवा कितने घंटे में पहुंचे? भाई तुम गोवा पहुंचे 10 घंटे में, ओके, 10 आवर में पहुंचे। तो this is your average speed, that is 10, 10 cancel, that is 60 kilometre per hour, that is 60 kilometre per hour. इसको एवरेज करने की कोई जरूरत नहीं है। ओके, एवरेज स्पीड का एक ही फॉर्मूला है, the total distance divide by that total time. कि भाई गोवा कितना दूर है, यहां से 600 किलोमीटर दूर है, डिवाइड बाय कितना टाइम लगता है यहां से जाने में, 10 घंटा लगता है, तो 600 किलोमीटर डिवाइड बाय 10 कैंसिल करो, there will be 60 kilometre per hour. This is the average speed. Okay, अब तुमको, तुम इसको एवरेज करोगे और आंसर बताओगे तो that will be wrong, वो गलत हो जाएगा, याद रखना, वो गलत हो जाएगा। ओके, और हाँ, अ, गोवा 600 किलोमीटर है और उसको 10 घंटा लगता है, ये मैं कंसीडर कर रहा हूं, ओके, एग्जांपल दे रहा हूं, नहीं तो तुम लोग बोलोगे, तुम लोग फटाक से, अ, डिस्क्रिप्शन में चालू करोगे कि सर कहाँ रहते हो भाई, कहाँ आपका, अ, जो टाइम है वो 10 घंटा लग रहा है, तो तुम लोग फटाक से दिमाग लगाना चालू करोगे, अरे अरे यहाँ, यहाँ, वो सब दिमाग मत लगाओ, यहाँ पे दिमाग लगाओ, ओके, ये काम की चीज है। गोवा जाएंगे अपन, जब अपन सब लोग पढ़ लेंगे, जब एकदम मस्त से जॉब लग जाएगा सारा चीज, तब गोवा जाएंगे। ओके, तब वहां पे, अ, तुम गोवा में जाना, मस्त से वहां पे एंजॉय करना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, चलो तो यहाँ पे कहानी बस ये याद रखना है कि भाई अपने को अगर एवरेज स्पीड पूछा तो एवरेज स्पीड में अपने को एक चीज का ध्यान, क्या ध्यान देना है कि एवरेज स्पीड का अपने पास एक ही डेफिनेशन है, that is total distance divide by total time taken. इसका अगर हम लोग एसआई यूनिट देखने जाएँ तो भाई एसआई यूनिट तुम बचपन से पढ़ते आ रहे हो, that is metre पर सेकंड। इसका जो एसआई यूनिट होता है वो मीटर पर सेकंड होता है। अगर कहीं पे तुमको किलोमीटर पर आवर दिखता है, कहीं पे तुमको किलोमीटर पर आवर दिखता है तो उसको कन्वर्ट करो। कन्वर्ट कैसे करोगे भाई, इसको multiply by five by eighteen. जैसे तुम किलोमीटर पर आवर को multiply by five by eighteen करोगे तुमको आंसर आ जाएगा मीटर पर सेकंड में। तुमको आंसर किसमें आ जाएगा, मीटर पर सेकंड में, याद रखना। जैसे ही तुम आ, किलोमीटर पर आवर आएगा, किलोमीटर पर आवर को तुम फाइव बाय एटीन से मल्टीप्लाई करो, तुमको आंसर आ जाएगा मीटर पर सेकंड में। क्लियर बात समझ में आ गई what is average speed. Let us talk about average velocity. Okay, ये क्या है, ये तुम्हारा एवरेज वेलोसिटी है। तो what is average velocity? Obvious सी बात है कि भाई जो तुम्हारा स्पीड है वो एक स्केलर क्वांटिटी है और जो वेलोसिटी है वो एक वेक्टर क्वांटिटी है। ओके, मतलब यहाँ पे हमको डायरेक्शन का भी ध्यान देना है। तो भाई डायरेक्शन का ध्यान देना है मतलब यहाँ पे हमको डिस्टेंस के बजाय डिस्प्लेसमेंट की बात करनी होगी। तो एवरेज स्पीड का जो फॉर्मूला होता है या फिर एवरेज स्पीड का जो डेफिनेशन होता है ना, जनरली उसको हम लोग वी से रिप्रेजेंट करते हैं। तो average speed is defined as change in displacement, change in displacement divide by change in time. मतलब तुमने कितना डिस्प्लेसमेंट चेंज किया, तुमने कितना डिस्प्लेसमेंट चेंज किया कितने समय में, कितना डिस्प्लेसमेंट चेंज किया कितने समय में। ओके, सो मान लो कि इसको हम लोग चेंज इन डिस्प्लेसमेंट को लिख देते हैं डेल एक्स और चेंज इन टाइम को हम लोग लिख देते हैं डेल टी। तो भाई जो वेलोसिटी है वो एक वेक्टर क्वांटिटी है, इसलिए इसके ऊपर एरो आ रहा है, याद रखना। वेक्टर और स्केलर की कहानी इसके पहले वाले चैप्टर में क्लियर कर लो, क्योंकि हर जगह तुमको वेक्टर एंड स्केलर का काम आने वाला है। ओके, याद रखना। सो, भाई ये this is the average velocity, the change in displacement divide by change in time. तो इसको डिफाइन कर सकते हो तुम, द चेंज इन डिस्प्लेसमेंट या फिर total change in displacement divide by change in time. This is nothing but average velocity. भाई दोनों का यूनिट सेम होगा क्योंकि दोनों लगभग सेम क्वांटिटी है, एग्जैक्टली सेम क्वांटिटी नहीं है। ये वेक्टर क्वांटिटी है, ये स्केलर क्वांटिटी है, इसके पास डायरेक्शन होगा, इसके पास डायरेक्शन नहीं होगा। हाँ, बट जाहिर सी बात है जब हम लोग लीनियर की बात कर रहे हैं, जब हम लोग रेक्टिलीनियर की बात कर रहे हैं, जब हम लोग स्ट्रेट लाइन की बात कर रहे हैं, तो इसके अंदर डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट सेम हो जाता है। सिंस डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट सेम हो गया तो स्पीड और वेलोसिटी भी सेम हो जाता है, जब तक बॉडी टर्न ना मारे। जब तक बॉडी टर्न ना मारे भाई वो एक डायरेक्शन में अगर चलता रहेगा तो जो उसका स्पीड होगा वही उसकी वेलोसिटी होगी, क्योंकि जो उसका डिस्टेंस होगा वही उसका डिस्प्लेसमेंट होगा। तो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट में कोई चेंजेस नहीं आ रहा है तो स्पीड और वेलोसिटी में भी कोई चेंजेस नहीं आएगा, याद रखना, क्योंकि उसका डायरेक्शन सेम है। Rectilinear Motion में हम लोग वन डायमेंशन मोशन करते हैं, इसलिए ओके, ये चीज पे थोड़ा सा ध्यान दे देना। ओके, चलो Next is instantaneous velocity. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है भाई, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी क्या होता है। ओके, सो तुम लोग ने बाइक चलाया रहेगा, जब तुम बाइक चलाते हो तो देखो हर एक सेकंड, हर एक सेकंड बाइक का स्पीड चेंज हो रहा है, कम हो रहा है, ज्यादा हो रहा है। तुम देखो वहां पे दिखता है स्पीडोमीटर होता है, वहां पे देखो स्पीड हर एक सेकंड चेंज हो रहा है। मतलब भाई उस पर्टिकुलर इंस्टेंट पे स्पीड क्या है, that is called instantaneous speed या फिर इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी। ओके, मतलब जब तुम्हारा जो टाइम इंटरवल है वो बहुत छोटा हो जाए, okay, when time interval is very small, when time interval is infinitely small, बहुत छोटा, okay, when time interval is infinitely small, infinitely small मतलब del t tends to zero, इसको बोलते हैं del t tends to zero, मतलब भाई जो डेल टी है वो बहुत छोटा है बट जीरो नहीं है, tends to zero, very close to zero. अगर ऐसा है तो तुम्हारा जो इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी है ना वो डिफाइंड होता है, that is limit del tends to zero. Limit क्या होता है मैथ्स में तुम देखोगे, that is del x by del t, और जब लिमिट अप्लाई कर दोगे तो इसका एक बेहतरीन फॉर्मूला मिलेगा तुमको dx by dt, that is the rate of change of displacement with respect to time, that is the rate of change of displacement with respect to time. This is nothing but a differential form. इसीलिए हम लोग ने डिफरेंशियल सीखा था भाई, this is your differential form. तुम्हारा डिस्प्लेसमेंट डिवाइड हो रहा है टाइम से, displacement, the rate of change of displacement with respect to time is called as velocity. यही तुम्हारा वेलोसिटी है। क्लियर बात समझ आ रहा है? मतलब ये तुमको एक पर्टिकुलर इंस्टेंट पे वैल्यू देगा। ओके, एक पर्टिकुलर इंस्टेंट पे, मतलब भाई 10 बजे क्या स्पीड है, दस बज के एक मिनट पे क्या स्पीड है, दस बज के दो मिनट पे क्या स्पीड है, दस बज के दो मिनट तीन सेकंड में क्या स्पीड है, मतलब उस पर्टिकुलर इंस्टेंट पे क्या स्पीड है वो तुमको यहां से पता चलेगा। ओके, मतलब जाहिर सी बात है अगर कहीं पे इक्वेशन की बात हो ना तो इक्वेशन में ये वाला फॉर्मूला लगा देना है, और कहीं पे नंबर की बात हो रही है तो नंबर में ये वाला या फिर ये वाला फॉर्मूला लगा देना है। क्लियर बात समझ आ रही है? जैसे मान लो कि मेरे को एग्जाम्पल के तौर पे समझाने की कोशिश करता हूं कि मेरे को डिस्प्लेसमेंट इज गिवन, एग्जाम्पल के तौर पे, okay, displacement is given by that is x equals to two t square minus three t, ऐसा कुछ तो मेरे को गिवन है। ओके, मेरे को बोला है भाई what will be the speed, what will be the velocity at t is equals to two second. भाई जब मेरा टाइम दो सेकंड है तो उस समय वेलोसिटी क्या होगी, that we have to say that. Okay, वो हमको बताना है। तो मुझे पता है भाई v क्या होता है, v होता है dx by dt। Velocity क्या होता है, वेलोसिटी होता है dx by dt, हाँ या ना? जरा x को डिफरेंशिएट करो विथ रिस्पेक्ट टू टाइम, इसको तुम डिफरेंशिएट करोगे विथ रिस्पेक्ट टू टाइम, तो डिफरेंशिएशन हम लोग ने पढ़ा है अभी तक, अगर डिफरेंशिएशन नहीं पढ़ा है तो पढ़ लो क्योंकि फिजिक्स में बहुत ज्यादा काम आने वाला है। इसके पहले वाले चैप्टर में हम लोग ने डिस्कशन किया है, याद रखना। तो two t square minus three t है, तो अगर मैं इसको डिफरेंशिएट करूँगा तो डिफरेंशिएट करके आंसर क्या आएगा, that is four t minus three. ये मेरे को वेलोसिटी का इक्वेशन आ गया। बट मेरे को वेलोसिटी कब पूछा है, जब टाइम टू है, तो टाइम के जगह टू डाल दो, तो velocity when t is equals to two second, तो यहाँ पे अगर मैं टू डाल दूँगा तो टाइम के जगह two minus three, that is two eight, eight minus three, that is five metre per second. अब जैसे जैसे तुम टाइम चेंज करते जाओगे, भाई तुम टाइम 2.1 डालो, जैसे तुम इसमें 2.1 डालोगे तुम्हारा आंसर अलग आएगा, टाइम 2.2 डालो, 2.2 डालोगे आंसर अलग आएगा। मतलब हर समय के लिए तुम्हारा वेलोसिटी चेंज हो रहा है, तो उस पर्टिकुलर इंस्टेंट पे क्या वेलोसिटी है, that is called as instantaneous velocity. Okay, मतलब उस पर्टिकुलर समय पे दो सेकंड में क्या वेलोसिटी है, that is called as instantaneous velocity. तीन सेकंड में क्या वेलोसिटी है, that is called as instantaneous velocity. देखो तुम तीन सेकंड पुट करोगे तुमको आंसर अलग मिलेगा, तीन सेकंड छोड़ो तुम 2.00001 सेकंड पुट करो तो भी तुमको आंसर अलग मिलेगा। मतलब जैसे ही तुम्हारा इंस्टेंट चेंज हो रहा है वेलोसिटी चेंज हो रही है। ओके, क्लियर बात समझ में आ गया what is instantaneous velocity everyone? पक्का कहानी समझ में आ गया एवरीवन? ओके चलो, next is, next variable is your acceleration. Okay, तो what is acceleration? भाई एक्सेलरेशन तुमने पढ़ा है कि वेलोसिटी जब चेंज होती है, okay, with respect to time, that is called as acceleration. मतलब change of velocity, change of velocity, change of velocity with respect to time, with respect to time, मैंने विथ रिस्पेक्ट टू शॉर्ट में लिख दिया। ओके, मतलब मान लो कि मेरे पास कोई इनिशियल वेलोसिटी थी u, मान लो मेरे पास कोई इनिशियल वेलोसिटी थी और let's say after time t, after time t, after time t मेरे पास कुछ फाइनल वेलोसिटी आ गया, आफ्टर टाइम टी मेरे पास कुछ फाइनल वेलोसिटी आ गया, let's say v। तो what is acceleration? By acceleration होता है change in velocity divide by time. Okay, तो that is change in velocity. Velocity कितनी चेंज हुई कैसे निकालेंगे? V minus u। Okay, v minus u is nothing but a change in velocity. कितने टाइम में चेंज हुई? That is t time. Okay, मतलब acceleration is equals to v minus u by t। अब this is your average acceleration. Okay, जिसका यूनिट क्या होता है? यूनिट होता है metre per second square. Okay, that is metre per second square. अब इंस्टेंटेनियस क्या है भाई? पर्टिकुलर इंस्टेंट पे, यस और नो, पर्टिकुलर इंस्टेंट पे। इसको एक और तरीके से लिखे, मतलब a is equals to del v by del t। ये मेरा एक्सेलरेशन है भाई, a is equals to del v by del t। Acceleration भी एक वेक्टर क्वांटिटी है तो भाई यहाँ पे वेक्टर आएगा। इंस्टेंटेनियस का मतलब क्या होता है? पर्टिकुलर समय पे, मतलब Limit del t tends to zero, that is del v by del t. और लिमिट अप्लाई कर दूंगा तो मेरे को क्या मिलेगा, लिमिट अप्लाई कर, जैसे ही मैं लिमिट अप्लाई करूंगा मेरे को मिलेगा a is equals to dv by dt। मतलब the rate of change of velocity, the rate of change of, rate of change of velocity with respect to time is acceleration. ये तुम्हारा क्या है, ये तुम्हारा एक्सेलरेशन है, बराबर। मतलब वेलोसिटी समय के साथ चेंज हो रही है। जैसे मान लो कि अभी मेरी वेलोसिटी है 20 मीटर पर सेकंड, अब 20 मीटर पर सेकंड चेंज हो गया 30 मीटर पर सेकंड, ओके। तो कितना चेंज हुआ भाई, 20 मीटर पर सेकंड चेंज हुआ 30 मीटर पर सेकंड, चेंज कितना हुआ, चेंज हुआ 10 मीटर पर सेकंड, ओके। तो ये जो 10 मीटर पर सेकंड है डिवाइड बाय सेकंड, मतलब 10 मीटर पर सेकंड पर सेकंड, बात सुना रहा है, मतलब चेंज कितना हो रहा है, चेंज हो रहा है 20 से 30 जा रहे हैं, तो 20 से जब 30 जा रहे हैं तो कितना चेंज हो रहा है, 10 चेंज हो रहा है। कितने समय में चेंज हो रहा है, एक सेकंड में चेंज हो रहा है, तो acceleration will be 10 metre per second per second, and that per second per second is metre second square, okay. Actual में एक्सेलरेशन का मतलब होता है मीटर पर सेकंड पर सेकंड, मतलब वेलोसिटी चेंज हो रहा है पर यूनिट टाइम। तो वेलोसिटी जब चेंज हो रहा है per unit time, that is called acceleration, yes और नो। जैसे मान लो कि, अ, acceleration is 2 metre per second, okay, acceleration is 2 metre per second square. तो मान लो इनिशियल वेलोसिटी 0 है, एक सेकंड बाद वेलोसिटी क्या हो जाएगा 2, अगला एक सेकंड बाद वेलोसिटी क्या हो जाएगा 4, मतलब वेलोसिटी कितने से चेंज हो रही है, वेलोसिटी 2 से चेंज हो रही है, ओके। अगले सेकंड में हो जाएगा 4 का 6, फिर 8, फिर 10। तो ये जो वेलोसिटी में चेंज हो रहा है ना, that is called as acceleration, उसको हम लोग बोलते हैं एक्सेलरेशन, ओके। और अगर वही इंस्टेंट हुआ, पर्टिकुलर टाइम पे हुआ, जैसे अगर इक्वेशन फॉर्म में आ गया, this is in the form of equation, okay. तो मान लो यहीं पे मैं बोलता हूं कि भाई एक्सेलरेशन क्या होता है, acceleration is dv by dt. तो इसको अगर मैं डिफरेंशिएट कर दूं, तो इसको डिफरेंशिएट करूंगा तो क्या मिलेगा भाई, 3 है कांस्टेंट 0, 4t का डिफरेंशिएशन that is 4, तो answer is 4 metre per second square. This is your acceleration, okay, that is 4 metre per second square. मतलब तुम्हारा जो वेलोसिटी है वो 4 मीटर पर सेकंड से चेंज हो रहा है, ओके। मतलब मान लो कि अगर अभी वेलोसिटी 0 है तो एक सेकंड बाद उसकी स्पीड हो जाएगी 4 मीटर पर सेकंड, अगले सेकंड बाद उसकी स्पीड हो जाएगी 8 मीटर पर सेकंड, उसके अगले स्पीड, अगले सेकंड में उसकी स्पीड हो जाएगी 12 मीटर पर सेकंड। मतलब जो वेलोसिटी चेंज हो रही है वो 4 मीटर से चेंज हो रही है, 4 मीटर पर सेकंड पर सेकंड से चेंज हो रही है, ओके। मतलब हर सेकंड में उसका जो वेलोसिटी चेंज हो रहा है वो 4 मीटर पर सेकंड चेंज हो रहा है। क्लियर, बात समझ आ गया? That is called acceleration. उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं एक्सेलरेशन। क्लियर एवरीवन? पक्का?
समझ में आ गया? सारे वेरिएबल समझ में आ गए भाई। डिस्टेंस क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, स्पीड क्या होता है, वेलोसिटी क्या होता है, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी क्या होता है, एक्सेलरेशन क्या होता है, इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन क्या होता है, ये सारे बेसिक्स हैं, याद रखना, ये वेरिएबल्स हैं। ये पढ़ोगे तो मोशन तुमको बहुत बेहतरीन तरीके से समझ में आएगा। अगर ये चीज नहीं समझोगे तो मोशन उतने अच्छे से तुमको समझ में नहीं आएगा, अच्छे से क्या समझ में ही नहीं आएगा, क्योंकि ये वेरिएबल्स हैं, ये उसके एबीसीडीज हैं। अगर तुमको मोशन समझना है तो तुमको अल्फाबेट आना चाहिए, तो ये उसके अल्फाबेट है, याद रखना। क्लियर? बात समझ में आ गया एवरीवन? ओके, सो टेक्स्ट बुक में सारी चीजें दी हुई, एक बार वंस रीड कर लो। जितना तुम रीडिंग हैबिट बनाओगे उतना तुम्हारे लिए बहुत अच्छा होगा। ओके, सो अगर कहीं पे कुछ डाउट है तो कमेंट सेक्शन में बता दो या फिर इंस्टाग्राम पे डीएम कर दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, वहां पे हम लोग डिस्कशन कर लेंगे। ओके, अगर वीडियो यहां तक देखे हो, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना है, चैनल पे फर्स्ट टाइम हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन प्रेस कर देना, क्योंकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो तुम तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। ओके, क्लियर? बात समझ में आ गई? चलो, सो आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। आज के लिए बस इतना ही। That's it for today, thank you so much.